सिंपल और टेस्टी रेसिपीज़ के लिए बने रहें मेरे चैनल Aflatoon Zaika पर। सिर्फ जायका नहीं, जज्बात भी।
Welcome friends, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही टेस्टी Spanish Omelette की रेसिपी। एग लवर्स के लिए it's a treat and बहुत ही हेल्दी और क्विक Breakfast Recipe है। जब कुछ समझ ना आए और कोई ऑप्शन ना हो तो आप इसे ब्रेकफास्ट में बनाएँ और इन्जॉय करें। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो एक पैन में मैंने एक टेबलस्पून ऑयल लिया है और दो मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं, उसे बहुत फाइन चॉप कर लिया है। बिल्कुल पतला काटना है क्योंकि इसे तलते तलते ही गल जाना चाहिए। ध्यान रहे मैं कच्चे आलू यूज़ कर रहे हैं। अब इसे हम हल्का सा एक मिनट फ्राई कर लेंगे हाई फ्लेम पर। थोड़ा सा नमक ऐड कर लेंगे इसमें। उसके बाद कवर करके इसे पाँच मिनट लो फ्लेम पर कुक कर लेंगे। बीच में इसे हम चला लेंगे एक दो बार और चेक कर लेंगे। जब लगभग 80 परसेंट कुक हो जाए आलू, तब हम उसमें दो मीडियम साइज़ की प्याज को काट कर डाल देंगे। प्याज को भी बिल्कुल फाइन चॉप करना है। अच्छे से हम इसे चलाएँगे और प्याज को जब तक पिंक ना हो जाए तब तक फ्राई कर लेंगे आलू के साथ। और इतनी देर में आलू भी हमारा पूरा गल जाएगा। देखिए बहुत ही अच्छा सा गोल्डन कलर आ गया है प्याज और आलू दोनों में। तो ये आलू प्याज की सब्ज़ी तैयार है। अब हमें अंडा लेना है। मैं तीन अंडे का यूज़ कर रही हूँ, आप चाहें तो ज़्यादा या कम यूज़ कर सकते हैं। इसमें हम ऐड कर लेंगे नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग। हाफ टी स्पून आप काली मिर्च का पाउडर ऐड कर लें, अच्छे से मिक्स कर लें। बहुत अच्छे तरीके से मिक्स करना है ताकि एग्स बिल्कुल फ्लफ़ी हो जाए। अब हम इसमें ऐड करेंगे दो से तीन हरी मिर्च बिल्कुल बारीक कटी हुई। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो मिर्च कम कर लें। हरी धनिया और पुदीना मैंने बिल्कुल फाइन चॉप किया है, उसे ऐड कर लिया है। सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर पुदीना अवेलेबल ना हो या आपको फ्लेवर पसंद ना हो तो आप स्किप कर सकते हैं। अब जो हमने प्याज और आलू को फ्राई करके रखा था वो ऐड कर लेंगे इसमें। इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेना है हमें। अब ये हमारा Spanish Omelette का मिक्सचर रेडी है। अब हमें फ्राई करना है इसे। तो एक पैन लेंगे हम, इसमें एक टेबलस्पून ऑयल ऐड, ऐड कर लेंगे और जब गर्म हो जाएगा तो सारे मिक्सचर को इसमें पोर कर लेंगे। अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे। अगर पैन थोड़ा छोटा होगा तो थिक सा ऑमलेट बनेगा जो देखने में काफ़ी अच्छा लगता है। अच्छे से स्प्रेड कर लें आप। अब इसे कवर करके तीन से चार मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर हम कुक कर लेंगे। तो एक साइड से कुक हो जाएगा ये, और जब एक साइड का हो जाए तो हम इस तरह से प्लेट रखेंगे और पलट लेंगे सबको। इस तरह से आसानी होती है फ्लिप करने में साइड। अब फिर से हम ऑमलेट को पैन में डाल देंगे। एहतियात के लिए मैंने गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है। जब दूसरी तरफ से भी सेट हो जाए तो फिर फ्लेम ऑन कर लेंगे और कवर करके इसे दूसरी तरफ से भी तीन से चार मिनट के लिए कुक कर लेंगे। ऑमलेट रेडी है, चेक कर लें आप। अब इसे डिश आउट कर लें।
आप इसे चाहें तो केचप के साथ एंजॉय कर सकते हैं या फिर ऐसे भी काफ़ी अच्छा लगता है ये। बहुत ही टेस्टी होता है और मुझे यकीन है कि आप इसे देखते ही ट्राई करेंगे क्योंकि ये घर में मौजूद चीज़ों से ही बनकर तैयार हो जाता है। मैं कट करके इसे दिखा रही हूँ, तीन अंडे का भी काफ़ी थिक बना है। आप अगर ज़्यादा लोगों के लिए बना रहे हैं तो चार या पाँच अंडों का भी बना सकते हैं तो थिक काफ़ी बनेगा। उसी हिसाब से फिर आलू और प्याज भी उसमें इंक्रीज़ कर लीजिएगा। होप आपको रेसिपी पसंद आई होगी, प्लीज़ ट्राई कीजिएगा और कमेंट करके मुझे बताइएगा कि कैसा बना और आपको कैसा लगा ऑमलेट। तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन को हिट कर दें ताकि मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिले। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह नई रेसिपी के साथ। अपना ध्यान रखें, मुझे दुआओं में शामिल रखें। Thanks for Watching. अल्लाह हाफिज़।